सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बैटल ऑफ बक्सर के ऊपर। सो दो ही मेन बैटल हुई हैं, जिसके बाद ब्रिटिश का एम्पायर यहाँ इंडिया में स्टैब्लिश होना शुरू हो गया था। सबसे पहले थी battle of Plassey. Battle of Plassey हुई थी सिराजुद्दौला और ब्रिटिश के बीच में, बिकॉज ऑफ ये हुई थी जो कि ब्लैक होल ट्रेजेडी के बाद ये जो सारा जो लड़ाई हुई थी बैटल ऑफ प्लासी उसके बाद हुई थी। और जो हमारी नेक्स्ट लड़ाई है वो है battle of battle of Buxar. So battle of Buxar हुई है चौबीस अक्टूबर सेवनटीन सिक्सटी फोर में। ये हुई थी ब्रिटिश और मीर कासिम, शुजाउद्दौला और शाह आलम के बीच में। ये तीनों एक साइड थे और ब्रिटिश एक साइड थे। ये लड़ाई क्यों हुई थी, इसका मेन जो बैकग्राउंड है वो मैं आपको अभी समझा देता हूँ। सो हुआ क्या था कि बैटल ऑफ बेदरा लगी थी डच और ब्रिटिश के बीच में। सो डच को सपोर्ट कर रहा था मीर जाफर, क्योंकि मीर जाफर जो था ये था सिराजुद्दौला का वजीर, जिसको कि पैसे देकर खरीद लिया था ब्रिटिश ने जब ये प्लासी की लड़ाई हुई थी। तो उसने क्या किया था कि उनको जब ये कॉन्स्पिरेसी में ये शामिल हो गया था ब्रिटिश की, उनकी टीम में हो गया था, तो फिर क्या हुआ कि ब्रिटिशर ने इसको थ्रोन दे दिया था कि आप तो गद्दी संभाल, राजा आपसे दूंगा। सो हुआ क्या कि जब ये इसको सपोर्ट करने लगे थे डच को, सो डच की साइड इन्होंने जब बेदरा की लड़ाई हुई थी ये डच को सपोर्ट करने लगा, तो ब्रिटिश ने क्या किया कि इसको डिथ्रोन कर दिया मीर जाफर को। और मीर जाफर और मीर कासिम दोनों के शुजाउद्दौला जो कि तब थे नवाब ऑफ अवध थे, तो शुजाउद्दौला ने इनकी सपोर्ट की, चलो हम करते हैं ब्रिटिश के खिलाफ, अब हम करते हैं लड़ाई। सो ब्रिटिश के खिलाफ जब लड़ाई की तो ये डिफीट हो गए थे। सो जो बेदरा की लड़ाई थी उसमें डच भी डिफीट हो गए, तो डच डिफीट हो गए तो मीर जाफर को भी इन्होंने डिथ्रोन कर दिया था, क्योंकि ये जो मीर जाफर था ये डच की, डच को सपोर्ट कर रहा था तब। सो तो तब ये क्या बोलते, जब इनकी लड़ाई हुई बैटल ऑफ बक्सर ब्रिटिश और मीर कासिम, शुजाउद्दौला और शाह आलम के बीच में, क्योंकि इसको डीथ्रोन करने के बाद ये गए थे शुजाउद्दौला के पास, मीर जाफर गया था शुजाउद्दौला था, शुजाउद्दौला के बाद तब ये नवाब ऑफ अवध था। सो इन्होंने प्लान किया कि अब हम ब्रिटिश के खिलाफ अब हम लड़ते हैं, तो उसी लड़ाई को हम बोलते हैं बैटल ऑफ बक्सर। चौबीस अक्टूबर सेवनटीन सिक्सटी फोर में ये लड़ाई हुई थी और ये जो तीनों बंदे थे ये हार गए थे, इनकी टीम हार गई थी और ब्रिटिश जो है वो जीत गए थे, दे वॉन। और उसके बाद ही from this British became the master of India. यहीं से ये सारा जो खेल है फिर आगे दो सौ साल जो राज हुआ वो यहीं से शुरू हुआ था। सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who introduce dual system to exploit Indian trade and agriculture in India. So ये ड्यूल सिस्टम ये कौन लेके आया था, इसका राइट आंसर है वो है रॉबर्ट क्लाइव। रॉबर्ट क्लाइव जो है वो ड्यूल सिस्टम लेके आया था। सो, इसमें क्या था ड्यूल सिस्टम में कि जो maintenance of law and order है ये दे दिया था इन्होंने निजामुद्दीन को, निजामुद्दौला को, और जो दीवानी थी जिसमें दीवानी होती है कलेक्शन ऑफ रेवेन्यू, जो बिहार बंगाल और उड़ीसा में जितना भी रेवेन्यू है वो आ जाएगा British, they will to control of that. So revenue वो कलेक्ट करेंगे और लॉ एंड ऑर्डर निजामुद्दौला जो था वो देखेगा। सो, इन्होंने ये ड्यूल सिस्टम ताकि ये जितना भी पैसा है जितना भी इनकम है ये सारी इंग्लैंड को ले जाएँ, सो एक्सप्लॉइट करने के लिए ये इन्होंने ड्यूल सिस्टम बनाया था। और रॉबर्ट क्लाइव तब फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल था, और जो लॉर्ड वेरेन हेस्टिंग है ये थे first governor general of Bengal. ये गवर्नर जनरल बने थे बंगाल के under the regulation act of seventeen seventy three. So Warren Hasting ने ही इसको अबॉलिश भी किया था। सो इन्होंने लॉर्ड वेरेन हेस्टिंग ने सेवनटीन सेवेंटी टू में अबॉलिश किया था इस ड्यूल सिस्टम को। और जो लॉर्ड विलियम बेंटिक हैं ये थे first governor general of India, first governor general of India जो कि चार्टर्ड एक्ट 1833 के अंतर्गत बना था। सो, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थर्ड बैटल ऑफ पानीपत कब हुई थी। सो, जो थर्ड बैटल ऑफ पानीपत है ये हुई थी फोर्टीन ऑफ जनवरी 1761 में ये थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुई थी। ये क्यों हुई थी, किसके बीच में हुई थी? ये हुई थी मराठा और अहमद शाह अब्दाली के बीच में। सो अहमद शाह अब्दाली का जो बेटा था ना उसको ना मराठों ने पंजाब से निकाल दिया था। सन ऑफ अहमद शाह अब्दाली को मराठों ने पंजाब से बाहर निकाल दिया था, इसलिए ये लड़ाई हुई थी। और this is one of the largest and great eventful battle of, ये सबसे बड़ी लड़ाई हुई है और बड़ा ही बिग इवेंट, इवेंटफुल ये जो बैटल है ये हुई है। और in the eighteen century so अठारहवीं सदी की सबसे largest and great eventful battle थी ये। सो चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ में फोर्टीन जनवरी सेवनटीन सिक्सटी वन में बैटल ऑफ़ पानीपत हुई है। सो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इंडिपेंडेंट स्टेट का। Who established Awadh as an independent state so Awadh जो है इंडिपेंडेंट स्टेट बनी है 1722 में ये इंडिपेंडेंट स्टेट बनी थी और इसको बनाया था सादत अली खान बुरहान उल मुल्क। इसने बनाया ये एक ही नाम है। जो बुरहान उल मुल्क है, इसका ही रियल नेम था Saadat Ali Khan. So both A and B so seventeen thirty nine में क्या हुआ कि नादिर शाह जो है, इसने इन्वेड किया था इंडिया को। तो बुरहान उल मुल्क जहाँ इसे सादत अली खान ने फिर कंज्यूम कर लिया था पॉइजन सो ये भी एक बड़ा इवेंट है। सो सेवनटीन सत्रह सौ बाईस से लेकर सेवनटीन थर्टी नाइन तक ये रहा था और सेवनटीन थर्टी नाइन में इसने सादत अली खान ने कंज्यूम कर लिया था पॉइजन क्योंकि नादिर शाह ने इन्वेड कर लिया था इंडिया को। सो इस्टेब्लिश कब हुई थी? किसने की थी? सेवनटीन ट्वेंटी टू में बुरहान उल मुल्क या सादत अली खान, इसी का नाम है। तो move on to next question so guys हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है who annexed Awadh on the basis of maladministration so guys जो अवध है, उसको किसने एनेक्स किया था, उसको किसने जीता था? सो, इसका राइट आंसर है डलहौजी ने। सो, जो डलहौजी था ना सो, जो डलहौजी था, इसने एनेक्स किया था अवध को। सो, अवध के तब जो राजा था, वो था वाजिद अली शाह। सो वाजिद अली शाह की कमी क्या थी कि वो बहुत ही खर्चीला था। बहुत ही खर्चीला था और उसने क्या किया था, यही उसकी माल एडमिनिस्ट्रेशन थी कि उसने ट्रेजरी तक को एम्प्टी कर दिया था, अपने अपने खजाने तक को एम्प्टी कर दिया था। तो बिकॉज़ ऑफ़ दिस जो डलहौजी है, इसने एनेक्स किया अवध को इन 1856 में on the basis of this maladministration so 1856 में अवध को एनेक्स किया था और and after death of Wajid Ali Shah his son and wife were dethroned और यही कारण बना था बैटल जो रिवॉल्ट ऑफ़ 1857 का भी। सो रिवॉल्ट ऑफ़ 1857 का भी यही कारण बना था। और जब उसकी वाजिद अली शाह की मृत्यु हो गई थी तो उसके सन और वाइफ को भी डीथ्रोन कर दिया गया था। So this was reason behind the revolt of 1857 और अवध को ना सब्सिडरी अलायंस जो बनाया था, वो कब बनाया था? ये लॉर्ड विलियम वेल्सली ने 1801 में। लॉर्ड विलियम वेल्सली ने अवध को सब्सिडरी अलायंस कब करवाया? लॉर्ड विलियम वेल्सली ने 1801 में अवध को सब्सिडरी अलायंस करवाया था। So before annexation so before annexation annex करने से पहले इसको सब्सिडरी अलायंस बनवा दिया था। So Awadh was the first North Indian state first North Indian state which got subsidiary alliance in North India so अब मैं आपको बताता हूँ कि ये सब्सिडरी अलायंस क्या चीज़ है। सब्सिडरी अलायंस में क्या होता था कि जितने भी राजाओं थे उनको, उनके पास एक प्रस्ताव रखा जाता था कि आप ना आर्मी नहीं रखो, आर्मी आप ब्रिटिश की यूज़ करो और मेंटेनेंस जो भी आर्मी की वो आप हमें दे दो, पैसा खर्चा दे दो आर्मी का। क्योंकि बैटल ऑफ़ प्लासी जीती थी और बैटल ऑफ़ बक्सर जीती थी तो, तो इनकी जो आर्मी की वो इमेज अच्छी बन गई थी ब्रिटिश की, क्योंकि ब्रिटिश ने दो बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ जीती हैं, battle of Plassey, battle of Buxar. तो उस उनकी जो इमेज बन गई थी वो बड़ी बहुत ही अच्छी इमेज बन गई थी बाकी राजाओं के समक्ष। सो उन्होंने क्या बोला, उनको एक प्रस्ताव रखा कि सब्सिडी लाइन से एक प्रस्ताव था, इसमें बताया था कि आप आर्मी नहीं रखो, आप बस मेंटेनेंस का खर्चा हमें दे दो, हम आपकी प्रोटेक्शन करेंगे जब भी आपके ऊपर कोई आप पर आक्रमण करेगा। सो इसी का ही नाजायज़ फायदा उठाकर जो ब्रिटिशर्स थे इन्होंने ये कॉन्स्पिरेसी रची थी सब्सिडी अलायंस, और एक डॉक्ट्रिन ऑफ़ लैप्स है, जिनका कोई बच्चा नहीं होता था तो उसको भी ये कब्जा लेते थे। जो नेक्स्ट हेरिडिटी में कोई भी राजा नहीं, कोई उसकी संतान नहीं है, तो वो राजगद्दी पर कौन बैठेगा? तो उसको डॉक्ट्रिन ऑफ़ लैप्स बोलते हैं। सब्सिडी अलायंस में ऐसा ही था कि आर्मी ब्रिटिश वाले देते थे ताकि कोई उनके ऊपर सो सब्सिडी अलायंस को ही एक इन्होंने मतलब एक टूल की तरह इस्तेमाल करके जो इंडिया पर राज किया। सो वाजिद अली शाह था, राजा था अवध का, और जब इसकी माल एडमिनिस्ट्रेशन के कारण ट्रेजरी एम्प्टी होने के कारण दिस इज़ द काज जो लॉर्ड जो डलहौजी है उसने एनेक्स किया था अवध को 1856 में on the basis of maladministration and after the death of Wajid Ali his son and wife were dethroned so king जो था उसको जब उसकी मृत्यु हुई थी वाजिद अली तो उसकी जो आगे जो बच्चे थे उसको भी डीथ्रोन कर दिया। तो this was was the cause of revolt of 1857 इसमें आपको याद रखना कि लॉर्ड विलियम वेल्सली ने 1801 में अवध को सब्सिडी अलायंस बनाया था और ये थी नॉर्थ इंडिया की सबसे पहली स्टेट अवध, जिसको भी सब्सिडी अलायंस बनवाया था। पहली जो है वो है हैदराबाद सब्सिडी अलायंस में। अगर कोई पूछना तो सबसे पहले जो हुई है वो हुई है सेवनटीन नाइनटी एट में अवध। सेवनटीन नाइनटी एट में हुई है हैदराबाद। हैदराबाद ही सबसे पहले जिसको सब्सिडी अलायंस का झांसा देकर मतलब झांसा ही हुआ है किस्म का ये। सो ये इसका राइट आंसर है। डलहौजी ने ये जो इसको next Awadh on the basis of administration so thank you for watching this video I hope आपको ये अंडरस्टैंड हुआ होगा concept so thank you guys.